नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले एक और पोर्टफोलियो के ऊपर। तो जिनका ये पोर्टफोलियो, इन्होंने बताया that I am a long term investor and I want to hold this portfolio for life time. अभी देखिए, सबसे पहला चीज़ कि आपको अपना जो थॉट प्रोसेस है वहाँ पे थोड़ा चेंजेस लाना पड़ेगा। आप अपने इन्वेस्टमेंट को लाइफ टाइम तक कंटिन्यू करें, बट यही पोर्टफोलियो को सेम स्टॉक्स को लाइफ टाइम तक होल्ड करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्योंकि क्या होता है कि अगर आप ये थॉट प्रोसेस लेके चलेंगे कि ये जो स्टॉक मेरे पास है इनको मैं लाइफ टाइम के लिए होल्ड करूँगा, तो सिंपली क्या होगा कि आप इन स्टॉक्स के साथ, इन कंपनीज के साथ इमोशनली अटैच हो जाएंगे। एंड जब ये काम कर देंगे आप, तो आप कभी सही एग्जिट नहीं ले पाएंगे। क्योंकि स्टॉक मार्केट में सारे कंपनीज आज से 10-20 साल या 30 साल बाद नहीं चलने वाले, या आज जैसा इत-, इतना अच्छा लग रहा है उतना अच्छा नहीं रहने वाले, राइट। तो प्रॉफिट बुकिंग भी ज़रूरी है। तो I think आप अपने इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू करें लाइफ टाइम तक, बट सेम स्टॉक को कंटिन्यू करना है ज़रूरी नहीं है। सही टाइम आते आप प्रॉफिट बुक भी कर सकते हो, वो पैसा दूसरे कंपनी में आप डाल सकते हो। मैं पर्सनली क्या करता हूँ एज ऑफ now, क्योंकि मेरा एज काफ़ी कम है, तो मैं 2 से लेकर 4 साल का एक व्यू लेकर चलता हूँ कि ये कंपनी में 2 से 4 साल के अंदर एक अच्छा टेलविंड है, एक अच्छा रिटर्न मिलने का पॉसिबिलिटी है, तो वहाँ तक मेरा एक व्यू रहता है। उसके बाद 2-4 साल में तो बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आएंगे, तो उसको मैं यहाँ पे स्टडी करके देखूंगा कि मेरे जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है उससे बेटर अपॉर्चुनिटी बाहर अवेलेबल है। अगर लगता है, अगर मैनेजमेंट और अच्छा लगता है तो वहाँ पे मैं स्विच कर जाऊँगा। तो ये मेरा इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी है। आप अपना जो खुद का एक इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी है वो ज़रूर बनाइए, बट ये थिंकिंग मत रखिए कि एक स्टॉक ले लिया उसको मैं 20 साल या 30 साल तक रखने वाला हूँ। इससे क्या होगा, सिंपली आप इमोशनली अटैच हो जाएंगे। ओके, तो I think पहला जो आपका पॉइंट है उसका आंसर आपको मिला होगा। तो दोस्तों इन्होंने बताया that S I P करेंगे 10 से लेके 15 हज़ार का हर महीने, एंड, uh, उसके अलावा कुछ स्टॉक को अगर स्वैप करना है, लाइक, uh, रिप्लेस करना है, तो देखेंगे वो आगे पोर्टफोलियो में कि कैसा स्टॉक है, कैसा पोर्टफोलियो है। 5 स्टॉक में ये एस I P करना चाहते हैं वो भी हम देखेंगे। एंड इसके अलावा I am doing S I P of three thousand five hundred rupees in mutual fund as well and some invest invest some amount invested in U S stocks. अभी देखिए यूएस में मैं इन्वेस्टमेंट तो नहीं करता हूँ क्योंकि इंडिया में काफ़ी सारे अपॉर्चुनिटीज़ है, बट हाँ यूएस भी मैं कवर कर लेता हूँ। कैसे? क्योंकि मेरा जो एक सिंपल सा फंड है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप, आप सभी लोगों को पता ही होगा, तो उन्होंने वैल्यू Investing किया है इंडिया के कुछ ऐसे कंपनीज लाइक कोल इंडिया या आईटीसी, जहाँ पे मैंने पर्सनली इन्वेस्ट नहीं किया, बट पराग पारिख के थ्रू मैं इनडायरेक्टली इन्वेस्टेड हूँ। एंड सेम मैं यूएस स्टॉक में भी इन्वेस्टेड हूँ पराग पारिख के ही थ्रू, बट डायरेक्टली मैंने अभी तक इन्वेस्टमेंट की नहीं है। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है three lakh thirty five thousand का, एंड अभी छोटा मोटा लॉस इनको हो रहा है 4,300 का, यानी कि एक परसेंट का लॉस इनको हो रहा है। इनके पास टोटल 17 कंपनीज है। पहला कंपनी इनके पास है एफ एल इंडिया, जहाँ पे 21,000 का टोटल इन्वेस्टमेंट है एंड अभी 3.5% का लॉस हो रहा है। एफ एल की बात करें तो कंपनी अच्छा है, कंपनी ग्रोइंग है एंड एक ऐसे इंडस्ट्री में एंड एक ऐसे बिजनेस में ये कंपनी काम करता है जिस बिजनेस में ग्रोथ आगे भी रहेगा, क्योंकि कोई भी ब्रांड को अगर इस टाइम में बड़ा बनना है तो उसको एड में स्पेंड तो करना पड़ेगा। ओके, शार्क टैंक इंडिया जो भी लोग देखते हैं उनको पता होगा बहुत अच्छी तरीके से। कुछ कुछ ऐसे कंपनीज मिलेंगे जो कि अपना अपना दिमाग लगा के बहुत ही कम खर्चे में बहुत ज़्यादा अपना जो एडवर्टाइजमेंट है वो कर देंगे।
बट मेजोरिटी की अगर बात करें वो एड के ऊपर ही स्पेंड करेंगे अपने ब्रांड को पॉपुलर बनाने के लिए, एंड वहाँ पे एफएल का एक बहुत ही अहम रोल है। तो इस वजह से आई थिंक ये बिजनेस आगे भी काफ़ी अच्छा करेगा। तो नेक्स्ट कंपनी के पास है बजाज फाइनेंस एंड 38 और 39,000 का ऑलमोस्ट इन्वेस्टमेंट है। अभी कुछ खास प्रॉफिट नहीं है बट कंपनी बहुत अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है एंड अच्छा लोकेशन इन्होंने दी है, तो सिंपली लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। Then दीपक नाइट्राइट पच्चीस हज़ार या छब्बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, सत्रह परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। एक तो बीच में इनका जो एक फैक्ट्री है वहाँ पे आग लग गया था, तो उस वजह से प्रोडक्शन में बीच में इंपैक्ट आ गया था। Then फिनॉल जो फिनोलिक्स का बिजनेस है वो काफ़ी हद तक कमोडिटी के अंदर आता है, तो उस वजह से भी एक फ्लक्चुएशन रहता है बिजनेस में। बट दूसरे साइड में अगर मैनेजमेंट की बात करें तो बहुत अच्छा मैनेजमेंट है एंड कैपेक्स भी कंपनी ने अनाउंस कर दिया और भी बढ़ा, तो आई थिंक फ्यूचर में ग्रोथ आएगा। ग्रोथ कब आएगा? 2024 आई थिंक सेकेंड हाफ के आसपास से आने वाला है, तो वो आपको पता होना चाहिए एज ए इन्वेस्टर कि ग्रोथ एक्चुअल में स्टार्ट कब होएगा, राइट। बाकी कंपनी अच्छा है एंड मैं खुद भी इन्वेस्टेड हूँ। Then next company DMart and छब्बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, उन्नीस परसेंट का इनको हो रहा है लॉस। अभी डिमार्ट की बात करें तो फंडामेंटली ये भी कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट हाँ इस बार क्यू थ्री में कंपनी ने डिसअपॉइंट कहाँ पर किया मैं आपको बताता हूँ। रेवेन्यू में तो अच्छा ग्रोथ है पच्चीस परसेंट का, एक तो प्रॉफिट नहीं ग्रो हुआ, उसको भी अगर साइड कर दे तो इन्वेस्टर क्या देखते फ्यूचर में क्या करेगा कंपनी। ओके, क्यू थ्री से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि फ्यूचर में क्या करेगा कंपनी। तो बेसिकली इस बार जो स्टोर का एडिशन है वो बहुत सारे इन्वेस्टर के हिसाब से कम था, आई थिंक छः के अराउंड कुछ स्टोर कंपनी ने ऐड किया है, तो वो दस बार अगर होता तो अच्छा रहता, बट uh, उस वजह से स्टॉक में काफ़ी टाइम से प्रेशर है। बट आई थिंक एक वेल कैपेबल मैनेजमेंट है, वो काम ठीक तरीके से कर लेंगे अपना एंड अपॉर्चुनिटी अभी भी काफ़ी अच्छा है कंपनी के लिए, तो आई थिंक स्टिल आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन इनके पास है आई एक्स, चार हज़ार तीन सौ का इन्वेस्टमेंट है, बाईस परसेंट का लॉस है। अभी देखिए आई एक्स बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत अच्छे सेगमेंट में, बट वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव एक टाइम पे हो गया था, अभी भी थोड़ा सा तो महंगा साइड में आता है, क्योंकि आज जो पीई रेशियो आपको देखने को मिलेगा आई थिंक फोर्टी के आसपास कुछ पीई रेशियो होगा, बट उसमें भी एक मेजर जो कंट्रीब्यूशन है वो अदर इनकम का है। अदर इनकम हटा देंगे एंड मेन इनकम जो है कंपनी का बिजनेस का वो लेंगे तो पी रेशियो आज भी आई थिंक पचास के आसपास ही होएगा। तो इस वजह से आई एक्स में अभी तक कोई रैली देखने को नहीं मिला है। अपने अच्छा काम क्या है कि अपने एलोकेशन हायर लेवल पे थोड़ा कम रखा है, तो ये बहुत अच्छा काम आपने की है, तो सिंपली आप होल्ड एंड ट्रैक कर सकते हो। देन इनके पास है इन्फोसिस, चालीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, डेढ़ परसेंट का लॉस हो रहा है, बट इन्फोसिस तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है एंड uh, जो बैलेंस शीट है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, ट्रस्टेबल मैनेजमेंट है, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बाकी आईटी में इस टाइम पे किसी को नहीं पता कि क्या होने वाला है, सब लोग रिजल्ट का वेट कर रहे हैं कि जो क्यू फोर का रिजल्ट आएगा या फाइनेंशियल ट्वेंटी फोर क्यू वन का रिजल्ट आएगा वो कैसा आने वाला है। आज कोई बैठ के बता नहीं सकता कि इन कंपनीज का नियर टर्म क्या हो सकता है, बट हाँ फ्यूचर में सारे आईटी कंपनीज अच्छे करेंगे, स्ट्रक्चरल स्टोरी है बेसिकली। बट यूरोपियन यूनियन में एंड यूएस में क्या हो रहा है वो किसी को पता नहीं कि डिमांड बढ़ेगा कम होगा, बिकॉज अगर देखेंगे इस टाइम में गूगल जैसे बड़े कंपनी भी अपना जो एम्प्लॉयज़ है उसको निकाल रहे हैं बिजनेस से, तो लोग अभी भी पैनिक में कि आईटी कंपनीज अच्छे करेंगे क्या होगा डिमांड का, बट वो एक आई थिंक यहाँ पे शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम है, लॉन्ग टर्म के लिए कंपनीज स्टिल बहुत अच्छे एंड बहुत अच्छे करेंगे।
देन इनके पास है जुबिलेंट फूड एंड इधर पे ऑलमोस्ट बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, फोर्टी टू परसेंट का इनको लॉस हो रहा है। तो जुबिलेंट फूड की बात करें तो कंपनी फंडामेंटली तो अच्छा है एंड कंटिन्यूसली एक्सपांशन करते जा रहा है अपने बिजनेस का, तो I think simply hold and track कर सकते हो और एलोकेशन इंक्रीज ना करते हुए। ओके, देन इनके पास है पिडिलाइट, पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा कंपनी है एंड ग्रोइंग कंपनी है, तो सिंपली पिडिलाइट को आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, ज़्यादा रिस्क नहीं है। देन इनके पास है पॉलीकैब, तो पॉलीकैब में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है सत्रह हज़ार का। तो ऐसे वाली कंपनी में क्या होता है कि सिंपल टू अंडरस्टैंड वाला बिजनेस है, ग्रोथ काफ़ी रहेगा क्योंकि गवर्नमेंट ने भी कैपेक्स अनाउंस किया, रेलवेज में हो या किसी और जगह में हो, कैपेक्स अगर होएगा तो केबल्स एंड वायर्स का यूज़ वहाँ पे होएगा। ओके, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी तो जाना पड़ेगा वहाँ तक, तो इस वजह से पॉलीकैब के ये इंडस्ट्रीज जैसे कंपनी में अगर थोड़ा बहुत गिरावट आए, डिप आए, तो एलोकेशन इंक्रीज करने की कोशिश करना चाहिए, बहुत अच्छे कंपनीज है। सत्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है फोर्टी परसेंट के आसपास। आई थिंक पॉलीकैब ये कंपनी अभी तक मैंने किसी का पोर्टफोलियो ऐसा नहीं देखा कि पॉलीकैब का स्टॉक है बट उनको लॉस हो रहा है, तो मुश्किल से ही कंपनी ने लॉस दिया, तो बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत अच्छा परफॉर्म किया है इसने, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहिए। देन है प्रिंस पाइप, नौ हज़ार छः सौ का इन्वेस्टमेंट है, दस परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी क्वार्टर थ्री में क्या होएगा उसको तो हमने बहुत पहले से डिस्कस कर रखा था कि प्रॉफिट गिर सकता है because of the inventory loss, कि जो रॉ मेटल ज़्यादा दाम पे इन्होंने खरीदा था, अभी रॉ मेटल का कॉस्ट गिर गया तो इन्वेंटरी लॉस बुक करेंगे। बट अभी कम दाम पे जो रॉ मेटल खरीद रहा है ये कंपनीज, जब फिर से रॉ मेटल का कॉस्ट इंक्रीज होगा तो उनको फायदा भी होने वाला है। तो एक शॉर्ट टर्म में चलता रहता है ऐसा, बट लॉन्ग टर्म के लिए it's a very good company, तो I think simply hold and continue आप कर सकते हो। देन रिलैक्सो, अठारह हज़ार आठ सौ का इन्वेस्टमेंट है, अट्ठाईस परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। अभी देखिए फुटवेयर इंडस्ट्री ग्रोथ करेगा, ओके, बट फुटवेयर इंडस्ट्री के अंदर भी काफ़ी सारे सेगमेंट है, तो कौन सा इंडस्ट्री फुटवेयर के अंदर ग्रो करेगा, सेगमेंट ग्रो करेगा, वो भी आपको देखना चाहिए। अभी रिलैक्सो देख, कंपनी अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छा है एंड, uh, क्वार्टरली बेसिस पे नंबर एंड मार्जिन थोड़ा बेटर होना स्टार्ट हुआ है। तो बेसिकली जो चीज़ एस्ट्रल प्रिंस पाइप के साथ हुआ है वो चीज़ इस क्वार्टर में रिलैक्सो के साथ भी हुआ है। बट ये कंपनी को तगड़ा कॉम्पिटिशन इस टाइम में आ रहा है अनऑर्गेनाइज सेक्टर से, कि वहाँ पे प्राइस बहुत कम है, तो रिलैक्सो ने कम्पीट करने के लिए अपना प्राइस कम कर दिया, तो मार्जिन में एंड सेल्स में इंपैक्ट आ गया। बट आई थिंक मैनेजमेंट अच्छा है, वो कुछ कर लेंगे एंड ज़्यादा एलोकेशन इंक्रीज करने से पहले आपको ज़रूर कंपनी का परफॉर्मेंस ज़रूर देखना चाहिए। एंड इसके साथ आप दूसरे फुटवेयर कंपनी को भी ट्रैक कीजिए, लाइक मेट्रो ब्रांड है, कैंपस का रिजल्ट आ जाएगा, मैंने देखा नहीं अभी तक, तो वो टाइप के जो कंपनीज है उनको भी आप ट्रैक ज़रूर करते रहिए, क्योंकि एथलीजर के अंदर जो ग्रोथ है वो फास्टेस्ट है फुटवेयर के अंदर। तो एथलीजर जो ब्रांड है, स्पोर्ट्स शूज़ है, तो वहाँ पे फास्टेस्ट ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा, okay, segment wise. Next company इनके पास है Tata Elxsi, one of the top quality E R N D company है। थर्टी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, सात परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। एक टाइम में वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया था, वहाँ से पी काफ़ी बहुत गिर चुका है, बहुत अच्छी बात है। तो I think simply hold and continue कर सकते हो, क्योंकि मेजोरिटी गिरावट हो चुका है इस कंपनी में, क्वालिटी कंपनी है। देन इनके पास है टाटा पावर, छः हज़ार एक सौ का इन्वेस्टमेंट है, छोटा इन्वेस्टमेंट है बट कंपनी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी ने बहुत अच्छा किया है, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो।
देन इनके पास है टाइटन कंपनी, सत्रह हज़ार पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट है, बारह परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट, बहुत अच्छा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो कंटिन्यू करना चाहिए। एंड अगर डिप देखने को मिले तो एलोकेशन इंक्रीज करना चाहिए। देन है ट्राइडेंट, छोटा सा इन्वेस्टमेंट है, वन सिक्सटी थ्री परसेंट का बड़ा प्रॉफिट हो रहा है। तो अभी देखिए जो अच्छा टाइम है वो तो गुजर चुका है, अभी सिंपली कंपनी का ग्रोथ देखना पड़ेगा एंड उस बेसिस पे इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। बट इसको छोड़ देते क्योंकि अभी तो दिसंबर का नंबर उतना इंटरेस्टिंग आया नहीं। हालांकि क्यू ऑन क्यू बेसिस पे नंबर्स अच्छे आने स्टार्ट हुए, इंप्रूवमेंट स्टार्ट हुए एंड लास्ट चार पाँच महीने के अंदर बड़े बाइंग्स भी देखने को मिले इंस्टीट्यूशन का, तो मे बी ये कंपनी अच्छा कर सकता है, बट, uh, अभी तो वो जो बारह रुपये का लेवल है वो रहा नहीं है। देन इनके पास यूनो मिंडा बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत अच्छा किया है इस कंपनी ने, तेईस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू करे। अगर गिरावट आए तो आप एलोकेशन को चाहो तो इंक्रीज कर सकते हो। देन है वी बी एल एंड इधर पे इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया है चौदह हज़ार छः सौ का, बहुत अच्छे लेवल पे खरीदा था सेवन थर्टी फोर पे, सेवेंटी टू परसेंट का प्रॉफिट भी हो रहा है। तो वी बी एल में ऐसा नहीं कि कहानी खत्म हो चुका है, जो कंपनी में ग्रोथ सस्टेन करेगा वो कंपनी आगे भी रिटर्न देते रहेगा। तो अगर वी बी एल में आगे भी करेक्शन आए तो आप इंक्रीज कर सकते हो अपने एलोकेशन को। ओके, तो दोस्तों ये था इनका ओवरऑल पोर्टफोलियो। तो अभी इनका एक क्वेश्चन है कि अभी कौन से पांच कंपनी में एसआईपी करना चाहिए, चाहो तो आप दोस्तों जो लोग वीडियो देख रहे हैं आप इनको कमेंट करके हेल्प कर सकते हो। अभी देखिए कौन से टाइम में कौन सा कंपनी ऐड करना चाहिए उसके ऊपर तो हम डेली बेसिस पे वीडियो पोस्ट करते हैं मेन चैनल पे, Guide to Investing चैनल पे। तो अगर आ, आपको वहाँ पे खुद का कोई कंपनी मिले तो तब आप एलोकेशन इंक्रीज कर सकते हो, एसआईपी कर सकते हो, बाई ऑन डिप कर सकते हो। ओके, एंड, uh, उसके अलावा चलिए अभी कैलकुलेशन कर लेते कि टोटल कितना वेल्थ ये क्रिएट कर सकता है अपने पोर्टफोलियो में। तो टोटल इन्वेस्टमेंट हमने तीन लाख तीस हज़ार का लिया जो पोर्टफोलियो का साइज है करेंटली। एंड, uh, इनको अगर एक्सपेक्टेड सोलह परसेंट का रिटर्न मिलता है, हम एकदम कंजर्वेटिव होकर अभी रिटर्न एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। एंड, um, इन्होंने बताया कि लाइफ टाइम तक कंटिन्यू करेंगे, हम यहाँ पे बीस साल का टाइम पीरियड ले रहे हैं। तो ये करेंट पोर्टफोलियो जो है ये सिक्सटी फोर लाख का वेल्थ बना के देगा अगर सिक्सटीन परसेंट का एवरेज रिटर्न मिले। बट असली पैसा तो आपका बनेगा एसआईपी के थ्रू। तो इन्होंने बताया कि दस से लेके पंद्रह हज़ार का एसआईपी करेंगे, तो हम लोअर फिगर ले लेते, दस हज़ार का एसआईपी करते, same average return and same year के लिए अगर कंटिन्यू करते तो वन पॉइंट सेवन फोर करोड़ का जो टोटल वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते। मोटा मोटी वन यहाँ पे two point three, two point four crore के आसपास का जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते हैं आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स अगर इनको सिक्सटीन परसेंट का रिटर्न मिले। अगर सिक्सटीन की जगह इसको हम एटीन करते हैं, यानी कि एक्सपीरियंस बढ़े एंड थोड़ा एलोकेशन अगर मिड कैप में ज़्यादा जाए अच्छे वाले, तो अगर ज़्यादा रिटर्न बना पाते तो टू पॉइंट थ्री करोड़ का जो वेल्थ है एसआईपी अमाउंट के थ्रू ही सिर्फ बना पाएंगे। तो दोस्तों ये था आज का हमारा पोर्टफोलियो रिव्यू का वीडियो। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे short term and long term, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे, रिसर्च रिपोर्ट मिलेंगे, ट्विटर से जो स्टॉक स्पेसिफिक अपडेट है, कॉन कॉल की अपडेट है, वो सारा कुछ मिलता रहेगा, जिससे हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर भी बनते जाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.